તો એક મહત્વના સમાચાર સામે આવ્યા છે, જેમાં ભાજપના રાષ્ટ્રીય અધ્યક્ષ JP Naddaના કાર્યકાળમાં એક વર્ષનો વધારો થયો છે, એટલે કે એમને એક વર્ષનું એક્સટેન્શન આપવામાં આવ્યું છે. ભાજપના રાષ્ટ્રીય અધ્યક્ષના કાર્યકાળમાં વધારો કરવામાં આવ્યો છે. તેમની કામગીરી જોતા જૂન બે હજાર ચોવીસ સુધી તેમનો કાર્યકાળ લંબાવવામાં આવ્યો છે, એટલે કે તેમને એક્સટેન્શન આપવામાં આવ્યું છે. ભાજપના રાષ્ટ્રીય અધ્યક્ષના કાર્યકાળમાં વધારો થયો છે. ઉલ્લેખનીય છે કે વિધાનસભાની જે ચૂંટણીઓ હતી તેમાં ગુજરાતમાં ભાજપની જંગી બહુમતીથી જીત થઈ હતી અને JP Nadda જે છે તેઓ રાષ્ટ્રીય અધ્યક્ષ છે હાલ, અને તેમની અધ્યક્ષતા હેઠળ, તેમના માર્ગદર્શન હેઠળ ગુજરાતમાં ભાજપને મોટી સંખ્યામાં સીટો મળી હતી. એકસો ને છપ્પન સીટો ભાજપે મેળવી હતી. તો જૂન બે હજાર ચોવીસ સુધી JP Nadda કે જેઓ ભાજપના હાલ રાષ્ટ્રીય અધ્યક્ષ છે તેમનો કાર્યકાળ લંબાવવામાં આવ્યો છે, તેમને એક વર્ષનું એક્સટેન્શન આપવામાં આવ્યું છે.
मित्रों, आप सभी को एक शुभ समाचार देने के लिए यहाँ बुलाया गया है। अभी-अभी भारतीय जनता पार्टी की राष्ट्रीय कार्य समिति ने सर्वानुमत से एक फैसला लिया है कि श्री जगत प्रकाश नड्डा जी का कार्यकाल जून 2024 तक बढ़ाया जाएगा। जैसे आप सभी लोग जानते हैं, देश की सभी राजनीतिक दलों में शायद सबसे ज्यादा लोकतांत्रिक तरीके से चलने वाला दल अगर कोई है तो ये भारतीय जनता पार्टी है। जनसंघ की स्थापना से लेकर आज तक भारतीय जनता पार्टी में हमेशा बूथ से लेकर राष्ट्रीय अध्यक्ष तक के हमारे चुनाव समय-समय पर हमारे संविधान के अनुकूल होते रहे हैं और पूरी लोकतांत्रिक पद्धति से चुनाव के अधिकारियों की नियुक्ति होती है, मतदाता सूची बनती है और फिर चुनाव का शुरुआत होता है। बूथ के बाद मंडल का, मंडल के बाद जिले का, जिले के बाद प्रदेश का और प्रदेश के बाद राष्ट्रीय अध्यक्ष जी का चुनाव और कार्य समिति का चुनाव होता है। परंतु ये वर्ष सदस्यता अभियान का भी वर्ष है और हर साल हम चुनाव के पहले नई सदस्यता करते हैं। हमारी सदस्यता कार्य का कार्यकाल छह साल का होता है। छह साल जब समाप्त होते हैं तब पूरी सदस्यता नए सिरे से होती है और जब छह साल नहीं होते हैं तब इसमें सदस्यों की बढ़ोतरी के साथ बूथ को, मंडल को और जिले को वैधानिक मान्यता मिलती है। कोविड की महामारी के कारण ये सदस्यता का हमारा अभियान समय पर हो नहीं पाया और जब सदस्यता नहीं होती है, बूथ से राष्ट्रीय अध्यक्ष तक के बाकी के चुनाव नहीं होते हैं, तब राष्ट्रीय अध्यक्ष चुनना संवैधानिक रूप से संभव ही नहीं है। कई बार भूतकाल में भी इस प्रकार के अलग-अलग मौकों के कारण राष्ट्रीय अध्यक्ष के कार्यकाल को एक्सटेंड।
કાર્યકાળમાં એક વર્ષનો વધારો કરવામાં આવ્યો છે, તેમને એક વર્ષનું એક્સટેન્શન આપવામાં આવ્યું છે. તો ભાજપના રાષ્ટ્રીય અધ્યક્ષના કાર્યકાળમાં વધારો કરવામાં આવ્યો છે.